Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आज हम बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी लेके आए हैं, तो चलिए बना लेते हैं। तो फ्रेंड, आज हम बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आए हैं, जिससे बच्चे बड़े नहीं खाना चाहते हैं। अगर इस तरह से आप बनाएंगे तो बहुत टेस्टी बनेगा। इन दिनों तरोई बहुत अच्छा मिल रहा है, जिसे नेनुआ भी बोलते हैं। तो ये देखिए, हमने आधा केजी ले लिया है। बिल्कुल हरा हरा लीजिए और एकदम फ्रेश होना चाहिए, क्योंकि सिकुड़ जाने से छीलने में दिक्कत होती है। तो इसलिए आप फ्रेश लेंगे तो बढ़िया छिल जाएगा और बढ़िया आपकी रेसिपी बनके तैयार होगी। तो इस तरह से देखिए, हमने दोनों साइड से काट लिया है और अब इसे हम छील लेंगे। छीलना है हमको पिलर से है, आप पिलर से भी छील सकते हैं और नाइफ से भी छील सकते हैं। जैसे आपको इजी लगे उस तरह से आप इसे छील लें। ऊपर की परत हमको इस तरह से हल्का सा निकाल लेना है। इस तरह से पूरे नेनुए को, और आप क्या बोलते हैं, तरोई बोलते हैं या नेनुआ, जो भी बोलते हो, पूरे को छील लेंगे। हमारे यहाँ इसे नेनुआ बोला जाता है। तो अब इसे हम इस तरह से छील लेंगे और फिर हम आपको दिखाएंगे कि इसे किस तरीके से बनाना है। तो ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से आपको छीलना है। तो इस तरह से हम सारे तरोई को छील लिए हैं और अब इसे साइड में रखेंगे छिलके को, और इसे हम दिखाते हैं किस तरह से इसे काटना है। वीडियो में बने रहिए ताकि कुछ भी मिस ना हो और आपकी रेसिपी अच्छी बने। तो इस तरह से देखिए, हमको इसे दो दो इंच के टुकड़े काट लेने हैं। अगर बड़ा है तो दो दो, छोटा है तो आप सिंगल भी रख सकते हैं। तो इस तरह से हमको इसको बीच से स्लिट कर लेना है। ये स्लिट क्यों कर रहे हैं ये आगे आप देखिएगा। तो इस तरह से देखिए, स्टेप बाय स्टेप आप देखेंगे तो आपकी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी। जो लोग इसे खाना नहीं पसंद करते हैं वो मांग मांग के खाएंगे, और अगर ये सब्ज़ी बना के आप खिलाएंगे तो दो की जगह चार रोटी खाएंगे। तो इस तरह से देखिए, ये हमारा कट के तैयार हो गया है। और हम मसाले दिखाते हैं। हल्दी एक टीस्पून, एक टीस्पून अमचूर पाउडर है, दो स्पून हमने लिया धनिया पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला और एक टीस्पून मिर्च पाउडर और एक टीस्पून जीरा पाउडर। यही मसाले इसमें हम डालेंगे। और ये देखिए, टेस्ट के अनुसार नमक, क्वांटिटी आप जितना ले रहे हैं उस हिसाब से नमक ले लें। और एक स्पून हमने अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया। अभी हमको इसे अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद हम इसमें पानी डाल के हल्का हल्का मिक्स करेंगे, क्योंकि ज़्यादा पानी पड़ जाएगा तो बहुत गीला हो जाएगा, इसलिए आप थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे मिक्स करें। तो हमने इसे धीरे धीरे पानी डाल के मिक्स किया है, तो तीन से चार स्पून इसमें पानी लगा है। ये देखिए, तीसरा स्पून डाल रहे हैं और इस तरह से हमको मिलाने से पता चलता है कितना पानी इसमें लग रहा है। आप इकट्ठे डाल देंगे तो आपका ये गीला हो जाएगा मसाला और अच्छे से नहीं फिल कर पाएंगे। तो इस तरह से देखिए, हमने अच्छे से मिला लिया है। चार स्पून इसमें पानी लगा है और अब इसे साइड में रख देंगे और हम दिखाते हैं कैसे इसको स्टफ़ करना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमको भर लेना है। उंगली लगा करके आप भरेंगे तो स्पेस हो जाएगा और भरने में आसानी हो जाएगी। तो इस तरह से आप इसे सारे को मसाले भर के तैयार कर लीजिए। तो ये देखिए, हमने सारे को मसाले भर के तैयार कर लिया। अब अगला स्टेप दिखाते हैं। एक पैन लिया है हमने, उसमें दो से तीन स्पून ऑयल ले लिया है और इसमें हल्का सा हींग डाले हैं दो पिंच, और एक स्पून इसमें जीरा डालेंगे। जीरा जब अच्छे से क्रकल हो जाएगा फिर हम इसमें जो हमने स्टफ़ करके तरोई रखा है उसे रख देंगे। तो ये देखिए अब क्रैकल हो गया जीरा। अब इसमें हम तरोई डाल देते हैं। इसे हमको मीडियम फ्लेम पे, स्लो टू मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक ढक के पकाना है। पहले इसको हल्का सा स्टर कर लेते हैं। इस तरह से हिलाने से ये अलट पलट जाएगा और हर तरफ ऑयल लग जाएगा। इस तरह से ढक करके हमको दो तीन मिनट तक पका लेना है मीडियम टू स्लो फ्लेम पे। उसके बाद हम इसे फिर से पलट के देखेंगे। तो इस तरह से देखिए सारे को अलट पलट के 80 परसेंट करीब हमें इसे कुक कर लेना है। इस तरह से आप इसे अगर कलौजी के रूप देना चाहते हैं तो आप इसे अच्छे से पका लीजिए, अदरवाइज़ हम इसे कुछ दूसरे तरीके से बना रहे हैं। आगे वीडियो में बने रहिए, फिर आप देखेंगे कैसे हम बना रहे हैं। उसके लिए एट्टी परसेंट ही पकना ज़रूरी है। तो इस तरह से देखिए हमने ढक ढक के दो दो तीन तीन मिनट में दो बार इसे स्टर कर लिया। तो इस तरह से देखिए ये एट्टी परसेंट कुक हो गया है। अगर आपको उस मसाले के साथ नहीं बनाना है तो आप इसे इस तरह से अच्छे से पका लीजिए। दाल चावल के साथ आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो इस तरह से हम बना रहे हैं बिल्कुल restorent जैसे। और अगर आपके घर गेस्ट आने वाले हैं उस तरह से अगर आप सब्ज़ी बना के खिलाएँगे वो तो समझ भी नहीं पाएंगे कि किस चीज़ की सब्ज़ी है, इतना टेस्टी बनता है। तो ये देखिए हमने इसे फ्राई करके निकाल लिया है। और अब हम आगे दिखाते हैं। उसी पैन में हम एक स्पून ऑयल और डाल देंगे और उसमें हम डाल देंगे प्याज। एक प्याज मीडियम साइज़ का हमने स्लाइस कर लिया है छोटा छोटा। इस तरह से हमने इसे दो से तीन मिनट पका लिया। हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए उसके बाद इसमें अदरक लहसुन मिर्च कुटा हुआ हमने डाला है ताकि उसका फ्लेवर अच्छे से आए। इसका कच्चापन दूर होने तक इसे भी पका लेना है। और अब इसमें हम डालेंगे एक स्पून काश्मीरी लाल मिर्च। इसे इससे कलर अच्छा आता है क्योंकि हमने पहले ही अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट डाला है, इसलिए ज़्यादा तीखा ना हो। और इसमें एक पिंच हमने हल्दी डाल दिया, हल्दी ज़्यादा नहीं डालना है। और दो मीडियम साइज़ का टमाटर काट के डाल दिया। जब अदरक लहसुन पेस्ट भून जाए तब उसमें टमाटर डाल देंगे और हल्का सा नमक डाल देंगे, क्योंकि नमक हमने भरने में भी डाला है इसलिए नमक हमको बैलेंस करके डालना है। तो इस तरह से देखिए अब टमाटर इसमें गया और अब इसे ढक करके दो मिनट पका लेंगे। दो मिनट के बाद देखिए इस तरह से अच्छे से मेल्ट हो गया है, टमाटर अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे सौ ग्राम पनीर। इससे बहुत टेस्टी बनती है रेसिपी। तो इस तरह से आप ग्रेट करके इसमें डाल दें। जब पनीर इसमें मेल्ट हो जाएगा तो वो क्रीमी टेस्ट आएगा सब्जी का और बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसे आप पूरी पराठे गेस्ट आए उनको खिलाइए उसके साथ तो बहुत ही इंजॉय करके खाएंगे, उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि ये आपने तरोई की सब्ज़ी बनाई है। तो ये देखिए एक स्पून हमने डाल दिया इसमें काश्मीर सॉरी कसूरी मेथी रब करके और इसमें डाल दिया आधा कप पानी, क्योंकि हमको ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए, हल्का चाहिए, इसलिए हमने आधा कप डाला है। बस हल्का सा पक जाए बस उतना ही। तो अब इसे ढक करके दो मिनट और पका लेंगे। थोड़ा सा गरम मसाला डाला एक टीस्पून और इसे ये देखिए, जो हमने फ्राई किया था, उसे भी हमने इसमें डाल दिया। और अब इसे अच्छे से अलट पलट के मसाले के साथ कोट कर देंगे और इसे ढक करके दो मिनट और पका लेंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि पहले से ये पका हुआ है, बस थोड़ा सा मसाले के साथ एब्जॉर्ब हो जाए, उतना ही हमें पकाना है। तो इस तरह से देखिए मसाला उसमें एब्जॉर्ब हो जाए, इतना ही हमको पकाना है। तो अब देखिए किस तरह से पक के तैयार हुआ, देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इस तरह की रेसिपी अगर आप बनाएँगे तो आपके गेस्ट बार बार मांग के खाएँगे, इस तरह से अगर आप बनाएँगे तो। तो ये देखिए, अब इसमें हमने धनिया की पत्ती से इसे गार्निश कर दिया है। रेसिपी इतनी अच्छी है कि एक बार आप बनाएँगे तो बार बार बनाएँगे। तो ये देखिए हमने स्लिट करके हरी मिर्च डाली और अदरक का लच्छा। अब इसे सर्व कर लेते हैं। रेसिपी ज़रा भी यूजफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे वीडियोस को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें। साइड में बेल आइकन होता है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड करें आप तक पहुंचता रहे। आप लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ इतनी मेहनत से वीडियो बनता है, इसलिए आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में अपना अनुभव ज़रूर शेयर करें कि ये रेसिपी कैसे बनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।